जैपुर में सिविल सिभा परिक्षाओं में सफलता प्राफ्त करनी की रण नीती को लेकर नर्माण आईयो संसार में सेमिनार का आयोजन हुआ संसार निदेश्यक प्रभात कुमार ने पताया इग्रामिन प्रतिभाओं को आगे लाने के लिए संसार काम कर रही है और इसी के ताद 85% से ज़्यादा अंक वाले स्टूडेंट्स को फिश में 50% तक की छूट दी जाएगी देखे आज का अपना जो कारिक्रम है ये सिविल सेवाओं में 26 जो राजस्तान के हैं ये कैसे इसको क्रेक कर सकते हैं चूकि हाल ही में देखा गया है कि देश में 97 आईएस इस बार निकले हैं राजस्तान से हम लोगों का ये उद्ध्य से है कि राजस्तान के ग्रामिन चेत्रों तक इस क्रांती को हम पहुंचाएं निर्मान आईएस के माध्यम से हम गरीब बच्चों को सिविल सेवाओं में सफलता के लिए आगे ला रहे हैं अभी राजस्तान में हर कोचिंग में मना हर एक्जाम में हर प्रुवेस परिक्चा में हर नोकरी की परिक्चा में जैपूर के बच्चे और राजस्तान के बच्चे प्रतमिस्तान प्राप्त कर रहे हैं ये हमारे लिए बहुती गौरब संतोस और उत्साहा की वात है इस बार राजिस्थान में IAS की परिक्षा में 752 में से कुल 97 में लोग राजिस्थान से आए जो पिसले 10 सालों में करीब करीब 20 गुना ब्रद्दी है CAC, CLAT, NET, IIT सब में राजिस्थान से बच्चे आपने हाली में देखा होगा कि टॉप आ रहे हैं भी CS में 1st 1,2,3 राहिस्थान से थे, CAC में यही थे IAS में भी 1st और 2nd जो पोजिशन है वो जैपूर से ही आई है